नमस्कार दोस्तों मैं कादल कौशिक आप सभी का स्वागत करती हूं माई वीजा में UK पढ़ने का सपना तो हर स्टूडेंट ने देखा है बट हर कोई जानता है कि UK का एक पाउंड इंडिया के 90 रुपीज की वैलियू रखता है जिसे ये प्रूव हो जाता है कि यहां की कॉस्ट इंडियन स्टूडेंट के लिए कितनी मेंगी है फी तो हम जैसे तैसे करके UK पहुँची जाते हैं पट मेजर क्वेशन इस वहां की कॉस्ट अफ लिविंग को कैसे मैनेज करना है चली आज मैं आप सभी को बताती हूं की 1000 पाउंड में आप कैसे UK में 1 month survive कर सकते हैं UK में हर सिटी की कॉस्ट बहुत वरी करती है अगर आप लंडन चूस करेंगे तो वहां रहना काफी महंगा पढ़ सकता है But out of the city रहना will totally fall under your budget But that too with some restrictions सबसे बड़ी payment रेंट की होती है City के बाहर भी आपको 1 room plant का रेंट 550 पाउंड तक देना पड़ता है जिसके बाद you are left with just 450 पाउंड And it is impossible to cover all other expenses in 450 इसलिए आपके पास best option ये है कि आप एक रूम मेट को साथ रखें रूम मेट के साथ होने से आपका रेंट half divide हो जाता है और आपको सिर्फ 250 पाउंड पे करना होता है Money save करने का एक और best option ये है कि आप एक ऐसा apartment चूज करें जिसके electricity bills भी रेंट में ही included हो अगर आप अपने laptop या tap पर television देखना चाहते हो तो आपको उसका license लेना पड़ता है which is 125 pounds per month आप इस expense को totally cut out कर सकते हैं Let's be practical हर एक international student UK में पढ़ाई भी करता है और काम भी करता है ऐसे में TV के लिए spending is a foolish thing क्योंकि students के पास जब भी थोड़ा सा time होता है तो या तो सोते हैं या फिर वो internet surfing करते हैं ऐसे में spending money on TV is not a great idea फोन तो सबकी life का important part बन चुके हैं फोन के भी ना survive करना is impossible और से स्टडीज करने पर अपनी family and hometown friends को miss करना तो बहुत ही common सी बात है इसलिए phones को cut off नहीं किया जा सकता पर यहां के बहुत networks के पास कुछ amazing plans हैं जिससे आप 200 pounds में per month easily cover कर सकते हैं आपके rent charges and phone meals को भरने के बाद you'll be left with approximately 500 pounds हर किसी को बाहर से खाना बहुत पसंद होता है combo meals और other fast foods भी हर student को बहुत पसंद होती हैं but it costs a lot you'll never be able to survive on 1000 bucks if you eat out daily इसलिए best option यह है कि आप हर week grocery shopping के लिए जाएं और अपना food अपने room पर ही prepare करें हर month की groceries का charge आपको 300 pounds तक cost करता है which totally falls under your budget यहाँ expenses save करने के लिए आप private travel को भी avoid कर सकते हैं यहाँके taxis का rent काफी ज़्यादा होता है instead of that आप public transport use करके काफी money save कर सकते हैं 50 to 60 pounds में यहाँ students का monthly bus pass त्यार हो जाता है इसके इलावा यहाँ students को काफी discount भी दिये जाते हैं अब परदेश में सेहत खराब हो गई तो क्या यह ज़रूरी है कि इन सभी खर्चों को पूरा करने के बाद भी अब कुछ पैसे अपनी healthcare emergencies के लिए save करें you should definitely save 100 pounds per month for emergencies सभी खर्चों का total करने पर we are just left with 100 pounds and friends who do not love to shop or watch movies and do other stuff in 100 pounds में you can easily do your fun things and watch your favorite movies इसमें आप every month shopping तो definitely afford नहीं कर सकते but you can definitely save for two months and then go shop as you desire इसके लावा students को यहाँ 20 hours per week work भी allowed है and holidays and vacation में तो full time work भी कर सकते हैं students को यहाँ 9 to 10 pounds per hour wages दिये जाते हैं including your holidays, full time work करके आप अपने next semester की fees भी कठी कर सकते हैं and अब तो आप जान ही गए होंगे कि कैसे 1000 pounds में आप पूरे महिने with a little planning असानी से अपने खर्चे पूरे कर सकते हैं तो दोस्तों फिलाल के लिए इतना ही अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई तो हमारे comment box में जरूर लिखिए किसे भी country या visa या ticket की जानकारी के लिए भी आप हमें call कर सकते हैं हमारे number screen पे दिये गए हैं आप हमें follow भी कर सकते हैं हमारे social media links description में दिये गए हैं ऐसी और भी इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए देखते रही हैं माई वीसा थैंकि फो वाचिंग आप वीडियो